आज हम सतह से नज़दीक और सतह से दूर गहराई में मौजूद जलधारकों का पुनर्भरण और उसे लगने वाला समय इस बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। यह गाँव का कुआँ और यह बोर के नियोजित स्थल है। जलधारक की गहराई अलग अलग होती है। कुओं की गहराई आमतौर पर लगभग 50 से 60 फीट तक रहती है, लेकिन कुछ कुएँ 90 फीट तक भी रहते हैं। बोर की गहराई आमतौर पर 150 फीट या उससे ज़्यादा होती है। बोर की खुदाई के दौरान बोर से पानी उछल के बाहर आता है। जितना गहरा बोर, उतनी ज़ोर से पानी उछल के बाहर आता है। लेकिन कुआँ खोदते समय कुएँ में पानी अंतर्वाह से इकट्ठा होते रहता है। बोर के माध्यम से हम गहराई में मौजूद जलधारक से पानी निकालते हैं। यह बोर के माध्यम से निकला हुआ पानी एक से अधिक जलधारक से हो सकता है।
ज़मीन।
या पत्थर में मौजूद गहरी दरारों से पानी रिसकर गहराई में स्थित जलधारक में इकट्ठा होता है। गहराई में स्थित जलधारकों पर ऊपरी पत्थरों का दबाव रहता है, जिसके कारण इस जलधारकों में स्थित पानी हमेशा दबाव में रहता है। इसी कारण की वजह से जैसे टायर में हवा निकल जाती है, वैसे ही बोर खोदते समय पानी उछल कर बाहर निकलता है। जितना ऊपरी पत्थरों का दबाव होता है, उस मात्रा में पानी का स्तर शुरू में बोर में होता है। इसी कारण की वजह से बोर और कुएँ के पानी के स्तर में हमें स्पष्ट रूप से अंतर दिखता है। उथले जलधारक आमतौर पे सतह से नज़दीक 50 फीट तक पाए जाते हैं। इस उथले जलधारक में मौजूद पानी का दोहन हम कुएँ के माध्यम से करते हैं। 50 फीट के नीचे दो अपारगम्य चट्टानों के बीच के भूजल के भंडारण संग्रह को गहरा जलधारक कहते हैं। रबी के मौसम में सिंचाई शुरू करते ही कुओं और बोर का जल स्तर घट जाता है। बोर में पानी का स्तर कुएँ की तुलना में तेज़ी से नीचे जाता है। जिस मात्रा में गहरे जलधारों में पानी के ऊपर का दबाव कम होता है, उस मात्रा में बोर में पानी का स्तर नीचे जाता है। वर्षा जल मिट्टी के माध्यम से रिसता है और पहले उथले जलधारकों में जमा होता है। इस पानी का रिसाव होके गहरे जलधारकों में पानी का संचयन होने के लिए आठ महीने से लेकर कई साल तक का समय लग जाता है। जैसे जैसे गहराई बढ़ती जाती है वैसे वैसे संचयन का पानी भी बढ़ता जाता है। पानी चट्टानों में मौजूद दरारें और छेदों से धीरे धीरे गहराई में रिसता है।
वर्षा जल को ज़मीन में रिसने के लिए समय लगता है। यह समय कुछ दिनों से लेकर कुछ सौ वर्षों तक का हो सकता है। उथले जलधारकों का पुनर्भरण होने के लिए कुछ सप्ताह से लेकर तीन से पाँच महीने तक का समय लग सकता है, जबकि जलधर जितना गहराई में स्थित होता है, उतना रिचार्ज करने में अधिक समय लगता है। 500 फीट पर मौजूद जलधारकों का रिचार्ज करने के लिए कई महीने या साल लग सकते हैं। पानी का मुख्य गुणधर्म यह है कि पानी के संपर्क में आने वाली अधिकांश चीज़ें इसमें घुल जाती हैं। पानी और चट्टानों का संपर्क समय जितना अधिक होगा, गुणवत्ता उतनी ही खराब होगी। हमारी चट्टानें कई खनिजों से बनी हैं। अधिकांश खनिज पानी में घुल जाते हैं। कुछ खनिज पानी में कम समय में घुल जाते हैं तो कुछ खनिजों को पानी में घुलने के लिए अधिक समय लगता है। जब पानी गहरे जलधारक में चला जाता है तो इस प्रक्रिया में पानी चट्टानों के निरंतर और अधिक समय तक संपर्क में आता है, जिसकी वजह से चट्टानों के खनिज तत्व उसमें घुलने लगते हैं। इन गहरी चट्टानों में खनिजों के कारण पानी की गुणवत्ता बदल सकती है और इसलिए बोर के पानी में खारापन अधिक होने की संभावना होती है या इस पानी में फ्लोराइड जैसे हानिकारक तत्व हो सकते हैं। यदि भूजल पुनर्भरण क्षेत्र से रासायनिक उर्वरक, कीटनाशक, संदूषक जलधर में रिश्ते हैं तो यह भूजल की गुणवत्ता को भी प्रभावित करता है। ऐसे ही मानव द्वारा निर्मित दूषित पानी धीरे धीरे मिट्टी में रिसता है और उथले जलधर में जमा होता है, जिसके कारण कुएँ के पानी की गुणवत्ता खराब होती है। भूजल के प्रवाह पर उसकी गुणवत्ता निर्भर करती है। ऐसे भूजल धारक का उपयोग करें जिसका पुनर्भरण हर साल हो।